लोक आस्था का महापर्व छठ पर्व, जी हाँ 2023 में कार्तिक का छठ पर्व कब मनाया जाएगा और इसका डेट क्या है। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Chhath Puja 2023 कब है? छठ पूजा जाने नहा खाए, संध्या अर्घ, उगते सूर्य को अर्घ देने का समय कब है Chhath Puja 2023 डेट। हर साल kartik माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को छठ पूजा होती है। छठ पूजा में पहला दिन नहा खाए, दूसरा दिन लोहंडा और खरना, तीसरा दिन छठ पूजा और संध्या अर्घ, चौथा दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ और पारण का होता है। जानते हैं कि छठ पूजा कब है, छठ पूजा का संध्या अर्घ और उगते हुए सूर्य को अर्घ देने का समय क्या है। छठ पूजा हर साल kartik माह के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को होती है। चार दिवसीय छठ पूजा में सूर्यदेव और छठी मैया की पूजा की जाती है। इसमें व्रती उगते सूर्य को अर्घ देते और उससे एक दिन पूर्व डूबते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं। छठ पूजा में पहला दिन नहा खाई होता है, दूसरा दिन लोहंडा और खरना का होता है, तीसरा दिन छठ पूजा और संध्या अर्घ का होता है, चौथा दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं और पारण का पारण करके व्रत करते हैं। Chhath Puja Kab Hai, छठ पूजा संध्या अर्घ और उगते सूर्य को अर्घ देने का समय क्या है। छठ पूजा 2023 का कैलेंडर। चार दिवसीय छठ पूजा, पहला दिन नहा खाए। छठ पूजा पर्व की शुरुआत 17 नवंबर 2023 शुक्रवार से होगी। इस दिन नहा खाए होगा। नहा खाए के दिन व्रती स्नान करने के बाद सूर्य देव को जल अर्पित करती हैं और इसके बाद विधि विधान से पूजा करके सात्विक भोजन करती हैं। इस दिन भोजन में लौकी की सब्जी का खाना अनिवार्य होता है। दूसरा दिन खरना, 18 नवंबर 2023 दिन शनिवार को खरना होगा। छठ पूजा के दूसरे दिन खरना में व्रती गंगा जल में मिले पानी से स्नान करती हैं और फिर पूरे दिन निर्जला उपवास करती हैं और इसके बाद रात में छठ मैया की पूजा करके खीर पूरी का प्रसाद खाया जाता है। इसके बाद व्रती 36 घंटे तक फिर से निर्जल उपवास करते हैं। खरना की रात को ही छठ पूजा का प्रसाद बनाया जाता है।
तीसरा दिन डूबते सूर्य को अर्घ। छठ पूजा के तीसरे दिन डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। इस साल संध्या अर्घ रविवार 19 नवंबर 2023 को दिया जाएगा। चौथा दिन उगते सूर्य को अर्घ। छठ पूजा के चौथे और आखिरी दिन उगते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। इस बार 20 नवंबर 2023 सोमवार को उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा और साथ में पारण के साथ इस व्रत की समाप्ति की जाती है। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छठ पूजा वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.